नमस्ते जी, स्वागत है आपका Tejas Civils में। मेरा नाम है अमित। तो इस वीडियो से सीरीज़ से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं World Mapping. फर्स्ट टॉपिक है हमारा Important Rivers of the World, और हम देखेंगे कि इंपॉर्टेंट रिवर्स जो भी हैं उनका सोर्स क्या है, आउटफ्लो कहाँ हो रहा है, थोड़ा सा डिस्टेंस के बारे में भी देखेंगे, एंड इफ़ पॉसिबल जहाँ तक हो सके हम इंपॉर्टेंट सिटीज़ जो उन रिवर पे हैं उनके बारे में भी देखेंगे। थोड़ा सा zoom in and zoom out होने वाला है ढेर सारा इस वीडियो में, तो बियर विथ मी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नाइल से। इसका सोर्स जो है वो आप ट्रिब्यूटरीज ऑफ लेक विक्टोरिया है जो कि अफ्रीका में है। अभी दिखाना चाहूँगा मैं इसको। लेक विक्टोरिया ये है आपका। अब ये देखिएगा, ध्यान से देखिएगा कि तीन कंट्री से ये बॉर्डर शेयर करता है, केन्या है, तंजानिया है, युगांडा है। तो ये तीन से कंट्री से बॉर्डर शेयर कर रहा है। यहाँ से निकलती है आपकी वाइट नाइल। वाइट नाइल जो कि जूबा इस आपका जो कि आपका इस पर सिटी है, इंस्टीट्यूटेड है, खार्तोम है। खार्तोम आपका कैपिटल है सूडान का। फिर लेक टाना से यही ब्लू नाइल निकलती है, और ब्लू नाइल और वाइट नाइल मिलके बनाते हैं आपकी नाइल, और नाइल आपकी जाके फिर से लग्जर पे आती है। लग्जर आपका सदर्न सिटी है इजिप्ट का, और फिर कायरो पे है ना, दिख रहा, और एंड अलेक्जेंड्रिया पे जाके मिलती है, ठीक। तो ये चीज़ आपको बॉर्डर आपको दिख गया, सिटीज़ दिख गई, कहाँ से निकल रही है ये रिवर। और एक चीज़ आप देखिएगा, जो वाइट नाइल है वो जाके लेक अल्बर्ट जो कि उस पर भी मिलती है, ठीक। और एक चीज़ आपको दिख रही होगी यहाँ पे एक जो है लेक कोयोगा है, है ना, वो भी रास्ते में मिल रहा है इसके, तो इसके बेसिन में है, ठीक। तो तीन मेजर लेक्स दिख गए, चार, एक सॉरी चार दिख गए मेजर लेक आपको नाइल से जुड़े हुए आपको। फिर आपको मेजर सिटीज़ मालूम चल गई, और लेंथ इसकी जो है ये आपकी अप्रॉक्सीमेटली 6690 मीटर्स है, ठीक है। नेक्स्ट रिवर है हमारी अमेजन। तो अमेजन का सोर्स क्या है, जो एक चीज़ देखिएगा यहाँ पे ग्लेशियर फेड्स कुछ लेक्स हैं यहाँ पे पेरू में, ठीक। तो ये ये एरिया यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे कुछ ग्लेशियर फेड्स लेक हैं, वहाँ से ये स्टार्ट होता है पेरू से। और आउटफ्लो कहाँ है इसका है, ये आप देख रहे होगे कि यहाँ पे जाके अटलांटिक ओशन में ये ख़त्म हो जा रहा है। लेंथ है आपकी 6296 किलोमीटर्स, ठीक है। अब बात आती है कि कौन कौन से Important Rivers और आपको दिखेंगी। तो यहाँ पे ब्रैंको आपको दिख रही होगी। एक तो देख रहे हैं आप इसका चैनल जो है ये कितना बड़ा बेसिन है, इसका बहुत बड़ा बेसिन है, है ना। अगर हम मेजर सिटीज़ की बात करें तो कुछ सिटीज़ ऐसी हैं जो कभी आपने नाम भी नहीं सुना होगा। तो अगर हम पेरू की बात करें तो कुछ एक सिटी है उसका नाम इक्वितोस नाम है। ब्राज़ील में आप, आपका आता है, यहाँ पे लिखते हैं, है ना। तो पहला है आपका इक्वोतोस है आपका, ये पेरू में है, ठीक। दूसरा है आपका सांटरेम, ये आपका ब्राज़ील में है, ठीक। फिर आपका आता है बेलेम, ये भी आपका ब्राज़ील में है। फिर आता है माना मनाउस जिसका नाम है, ये भी आपका ब्राज़ील में है। तो चार पांच मेजर सिटीज़ का नाम बहुत है, इससे ज़्यादा क्योंकि बहुत नोटेबल सिटीज़ इस रास्ते में नहीं पड़ती हैं। हाँ, अगर कंट्री की बात करें, राइट, कंट्री की बात करें तो मेजर चैनल जो उसको गुजर करता है वो आपका पेरू से है, पेरू, ठीक है, कोलंबिया और ब्राज़ील, ये तीन कंट्रीज़ हैं, ठीक, याद रहेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट रिवर पे मूव करते हैं। थर्ड रिवर है हमारी मिसिसिपी, मिसौरी, रेड रॉक, है ना। अब इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं, ठीक। पहली बात सोर्स की देखा तो सोर्स ऑफ रेड रॉक है ये मोंटेना, सर मोंटेना से निकल रहा है ये, ठीक है। और आप ये देखिएगा कि मिसिसिपी यहाँ से निकल रही है और मिसौरी का थोड़ा सा वाइडर रेंज है। यहाँ पे आपको येलोस्टोन नेशनल रिवर के नाम पे है, यहीं पे येलोस्टोन नेशनल पार्क है और मिसौरी यहाँ से कहीं निकल के आ रही है। इसमें ओहियो भी मिल रही है, एलियोनिस भी है आपके, मिसौरी फिर यहाँ आ रही है, कंसास जुड़ा हुआ है इससे, ठीक है। और इसका बहुत लंबा पाथ है और अल्टीमेटली आके न्यू ऑरलियंस के पास आपके गल्फ ऑफ मैक्सिको में जुड़ जाती है। इसका लेंथ है आपका 5970 किलोमीटर्स। थोड़ा सा डिटेल जो आपकी बात कह रहे हो कि आप स्टेट्स, पहली बात स्टेट्स कौन कौन से हैं, तो इसमें मिनेसोटा है, विस्कॉन्सिन है, अवा है, ठीक, फिर इलियोनिस है, इलियोनिस, ठीक, मिसौरी है, मिसौरी का नाम ही इसी वजह से पड़ा हुआ है इसका, केंट केंटकी है, फिर आपका टेनेसी है, टेनेसी है, फिर आपका मिसिसिपी है और लुसियाना है। अगर सिटी की बात करें तो सिटी तो बहुत ढेर सारी है। इसमें कह लीजिए कि न्यू ऑरलियंस आता है, आप कह लीजिए सेंट लुइस आता है, ग्रीनविल आता है, तो ऐसे एज सच एल ए भी थोड़ा सा आपका आएगा, है ना। लॉस एंजलिस भी कहीं ना कहीं इसके वेस्टर्न कोस्ट से आता है, लेकिन ये यहाँ पे दूर है थोड़ा सा, ठीक है। तो यहाँ पे मेजर सिटीज़ अभी आपके लिए कह लो कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, दो चार नाम जानना ठीक है, लेकिन आप देख लो चैनल इसका यहाँ पे आ रहा है, न्यू ऑरलियंस के पास इसका यहाँ पे इसका ड्रेनेज है या कह लो कि आउटफ्लो है, और इसके बीच में मेजर मेजर सिटीज़ आपको देखने को मिल रही होंगी। क्या यहाँ पे आपको स्टेट्स दिख रहे होंगे, ये दिख रहा होगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट देख, नेक्स्ट है आपका यांगजी रिवर, जिसको चैंग जियांग भी कहते हैं, ठीक है। सोर्स कहाँ है इसका, अब थोड़ा सा इसको ट्रेस करते हैं। यांगजी रिवर यहाँ से आ रही है और ये दिख रहा है आपको, ये स्टार्टिंग पॉइंट है इसका और ये फ्लो है इसका, फ्लो दिख रहा है इसका चैनल, ठीक। तो इसका फर्स्ट ऑफ ऑल कहाँ से सोर्स है, तिब्बतन प्लेट्यू में इसका सोर्स है, चाइना में, ठीक। आउटफ्लो कहाँ है इसका, इसका चाइना सी में, जिसको ईस्ट चाइना सी कहते हैं। अब ये जो जहाँ पे इसका आउटफ्लो हो रहा है इसको ईस्ट चाइना सी कहते हैं। लेंथ है इसका 5797 किलोमीटर। ट्रिब्यूटरीज के बारे में देख लेते हैं, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज और राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज है। तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी आपकी यालोंग है, मिन है, तोआ है, जालिंग है, हान है। आपका राइट बैंक ट्रिब्यूटरी क्या है, वू, वान, जी, जियांग, गान और हंगपू है, ठीक। अब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है जो आप कहते हो कि कौन कौन सी सिटीज़ कई बार पूछा जाता है। पहली बात तो अच्छा एक चीज़ और है कि आ, आ, क्या कहते हैं, आ, जिसका सोर्स है ना वो बोला जाता है कि डामक्यू रिवर, जो सोर्स है उसका डामकू एक जगह का नाम है इसका, डैमकू है एक जगह, उसका इसका सोर्स माना जाता है टिबेटन प्लेट्यू में। दूसरी चीज़, अगर हम सिटीज़ की बात करें, ठीक है, सिटीज़ की बात करें तो मेजर अगर सिटी जो आपने सुन रखा है वो है आपका वुहान, माफ़ कीजिएगा स्पेलिंग वुहान है आपका, और दूसरा है आपका शंघाई है। तो दो नोटेबल सिटीज़ इससे आपकी जुड़ी हुई हैं इस रिवर के, आपके मतलब कह लीजिए बैंक पे सिचुएटेड है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका येलो रिवर, इसको हुआंग ही भी कहते हैं चाइना में। कहाँ सोर्स है इसका? Eastern part of the Kunlun mountains, ठीक है, जो कि वेस्ट चाइना में है। और जो इसका जो आउटफ्लो है यहाँ पे वो है गल्फ ऑफ शिहली, ठीक है ना, स्पेल इसका ये है C H I H I L I, इसका प्रोनाउंसिएशन जो भी हो सकता है अलग अलग प्रोनाउंसिएशन होता है। लेंथ है इसका 4667 किलोमीटर्स। अब देखते हैं कि इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं कि क्या क्या है इस बारे में। तो ये देखिए, ये है आपका इसकी ओरिजिन पॉइंट होगी और इसका चैनल देख रहे हैं आप किस तरह से ये अपना पाथ बनाता हुआ इस तरह से मूवमेंट कर रहा है। ये आपकी सिटीज़ हैं, कुछ मेजर सिटीज़ हैं इसके अगल बगल सिचुएटेड हैं, ठीक। अब इतना तो हमें प्रोनाउंसिएशन और ध्यान देंगे तो बहुत कुछ टाइम लग जाएगा, लेकिन ये आपका चैनल है। और अगर बात आए कि कहाँ पे इसका आउटफ्लो है येलो रिवर का, तो आप इसको याद रखिएगा हमेशा, गल्फ ऑफ शिहली, ठीक है, ये याद रहेगा। नेक्स्ट पे मूव करते हैं। नेक्स्ट रिवर है हमारी यनिसी, और ये इसका सोर्स कहाँ पे है? तानुओला माउंटेन्स जो है, माउंटेन रेंज है, वहाँ पे जगह पे वेस्टर्न टुआ है ना, ये रशिया में पड़ता है और ये इसकी मेजर रिवर है पहली बात तो, ठीक। अब ध्यान देने वाली बात ये है कि यह आर्टिक ओशन में जाके मिलती है जो, और उससे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात यह है, जिसको एक तो इसका नाम यनिसी है, इसको अलग अलग नाम से बुलाया जाता है अलग अलग जगह पे, ठीक है, तो एक नाम नहीं है इसका, अलग अलग नाम है। ध्यान देने वाली बात क्या मैं बोल रहा था कि fifth longest river system in the world and largest to drain in into the Arctic Ocean. तो ये लार्जेस्ट रिवर सिस्टम है जो जाके अपना ड्रेनेज या फिर ड्रेन कर रही है आर्टिक ओशन में, ठीक। ये इसका थोड़ा सा पाथ है, हम देखते हैं, ठीक है। अब इसके ड्रेनेज में अगर आप देखें या रिवर सिस्टम देखें और बेसिन सिस्टम देखें तो उसमें लेक बैकाल भी आ रहा है। अब आपको लेक बैकाल में दो अलग अलग रिवर का नाम दिख रहा है, उलन उड़े, उलन उदय नाम है उसका और उत्कुच नाम है इसका। आप देखिएगा ये है आपका लेक बैकाल। लेक बैकाल के बारे में अलग वीडियो में हमने पढ़ा हुआ है, लिस्टिंग वीडियो में आपको मिलेगा, उसको देखिएगा। अलग अलग रिवर सिस्टम्स यहाँ दिख रहे होंगे आपको। ये दिख रहा होगा आपकी ड्रेनेज यहाँ पे, इसका ये ड्रेन कर रही है यहाँ पे रिवर, और ये यहाँ पे आपको उलन बतार भी दिख रहा हुआ है, तो कुछ कुछ पार्ट इसका मंगोलिया में भी दिख रहा होगा आपको। तो ये मंगोलिया वाला पार्ट है जहाँ से ये रिवर स्टार्ट हो रही है, और यहाँ पे माउंटेन रेंजेस हैं, यहाँ से ये रिवर स्टार्ट होती है जहाँ से, और थोड़ा थोड़ा ड्रेनेज बेसिन इसका मंगोलिया में भी आता है। अगर बात करें कौन सी सिटी यहाँ पे इसके बैंक पे लाई करती है, तो एक जो नोटेबल सिटी है उसका नाम है क्रास्नो यार नाम है, क्रास्नोयार्स्क नाम है। और ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये थर्ड लार्जेस्ट सिटी है। किसकी? थर्ड लार्जेस्ट सिटी है सर्बिया की, सॉरी माफ़ कीजिएगा साइबेरिया की, साइबेरिया की, ठीक है। और अलग अलग इंडस्ट्रियल जोन्स इस रिवर के अगल बगल बसे हुए हैं क्योंकि अच्छा ड्रेनेज सिस्टम प्रोवाइड करती है, वाटर प्रोवाइड करती है। आप सभी जानते हैं industrial region land labour capital required होती है, वाटर पे रिक्वायरमेंट होती है। तो major industrial regions, industrial cities, centres जो होते हैं उसको इस रिवर के अगल बगल बसे हुए हैं रशिया के, ठीक। नेक्स्ट पे मूव करते नेक्स्ट रिवर है हमारी पराना, और इसका देख लेते हैं सोर्स क्या है, कन्फ्लुएंस ऑफ परानाइबा और ग्रांडे रिवर, ठीक है। दो रिवर मिलके ये रिवर बनाती हैं पराना, और ये परानाइबा है और ये आपका ग्रांडे रिवर है। तो आउटफ्लो कहाँ हो रहा है ध्यान दीजिएगा, रियो डी ला प्लाटा एक एरिया है यहाँ पे, आप देखिएगा इसका आउटफ्लो ये हो रहा है, ठीक है, ये है ना। तो मैप जब साउथ अमेरिका का आप करेंगे तो यहाँ पे मॉन्टेवीडियो दिख रहा होगा, मॉन्टेवीडियो आपका यूरुग्वे में है, ठीक। और ये एरिया आपका जो बना रहा है ये आपका जहाँ पे इसका आउटफ्लो है। लेंथ आपकी चार हज़ार चार सौ अंठानवे किलोमीटर्स है। ध्यान देने वाली बात क्या है कि मेजर सिटीज़ जो नोटेबल सिटीज़ हैं वो आपकी मेजरली अर्जेंटीना की हैं, ठीक है, अर्जेंटीना की हैं। अर्जेंटीना की कौन कौन सी सिटीज़ मेजर हैं? तो ये कॉरिएंटेस नाम से एक सिटी है और दूसरी आपकी है पराना नाम से ही सिटी है, इसके नाम से। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि पहले के लोग इतने सिंपल आदमी थे, बड़े सज्जन लोग थे कि जो रिवर बहती थी उसी के नाम पे सिटी का नाम रख देते थे। तो पैराग्वे का भी नाम आप जानते हो, पैराग्वे यूरुग्वे जो सिटी कंट्रीज़ पूरी की पूरी कंट्री के नाम से बनी हुई हैं। यूरुग्वे तो पूरा का पूरा रिवर है, उसी के नाम पे कंट्री का नाम पड़ गया था, ठीक है। तो इसी तरह से पैराग्वे भी है, दो रिवर सिस्टम्स हैं या के लिए रिवर है पूरी की पूरी, उनके नाम पे कंट्री का नाम पड़ा हुआ है। तो ये है आपका पराना रिवर के बारे में फैक्ट्स, ठीक। नेक्स्ट पे मूव करते नेक्स्ट रिवर सिस्टम है हमारी, ये है आपकी इर्तिश, ठीक है। सोर्स कहाँ है? अल्टाई माउंटेन्स। अच्छा देखिएगा, अपने कान खुले रखिएगा, ठीक है, आंखें खुले रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे ढेर सारे मैं माउंटेन सिस्टम का भी नाम लूँगा, रिवर सिस्टम का भी नाम लूँगा। एक पूरे का पूरा एक होता है ना कि प्रोसेस है ये कि अगल बगल चीज़ें क्या चल रही हैं, कौन है, कौन से नाम दिख रहे हैं, कौन सा कंट्री का नाम सुनने में आ रहा है, वो आपको हेल्प करेगा अपने ढेर सारे ऑप्शंस को एलिमिनेट करने में। तो जो अल्टाई माउंटेन सिस्टम है ये आपका रशिया में है। आउटफ्लो कहाँ होता है इस रिवर का? अब देखिए इर्तिश रिवर जो है ना ये यहाँ से चलती है, ठीक है, और इसका आउटफ्लो हो रहा है ओब रिवर में। ओब बहुत ही मेजर रिवर सिस्टम है आपकी रशिया में, ठीक। रशिया में बहुत ही ज़्यादा इसका आउटफ्लो है, बेसिन बहुत बड़ा है। लेंथ लेकिन इर्तिश रिवर का क्या कह लेंगे, चार हज़ार चार सौ अड़तीस किलोमीटर्स है, ठीक है। अब ये देखते हैं थोड़ा सा थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा, तो ये अल्टाई माउंटेन्स दिख रहे होंगे आपको, और यहाँ से इर्तिश रिवर निकल रही है और यहाँ से ही आपका ओब रिवर निकल रही है। तो ओब रिवर की लेंथ जो है ना वो देखिए आप, और ये कारा सी में जाके जुड़ जा रही है ओब रिवर, ठीक। ये आपका तो थोड़ा थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा कजाकिस्तान का भी पार्ट एक इंक्लूड कर रही है, मंगोलिया वाला भी पार्ट है, और फिर आपका रशिया तो है ही है, ठीक। ये आपका उरल माउंटेन्स हो गए और ये आपकी येनिसली। अब हम जो अभी कुछ दिन पहले रिवर का बात किए थे उसका अलग अलग नाम से बात हो रही थी, तो वो भी एक रिवर सिस्टम की यहाँ पे दिखा दिख रहा है हमें, ठीक। नेक्स्ट से मूव करते हैं। नेक्स्ट रिवर है हमारी जायर, जिसको कॉन्गो भी कहते हैं। अब थोड़ा सा फैक्ट इसके बारे में देखते हैं। तो सोर्स क्या है इसका, तो कन्फ्लुएंस ऑफ लाउलाब और लाउपुला रिवर्स हैं और ये कॉन्गो में हो रहा है, ठीक है। ध्यान देने वाली बात क्या है कि ये कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये दो रिवर सिस्टम्स हैं, ये आके यहाँ पे जुड़ रही हैं। तो ये लाउपुला है आपका, ठीक है, और ये दिख रहा होगा आपको लाउपुला, ठीक है, सॉरी लाउलाबा नाम है इसका, ठीक है। तो लाउलाबा, लाउलब हो गया, लाउपुला रिवर्स है, दो रिवर्स जाके जुड़ती हैं तब जाके कॉन्गो में जायर बनती है। और इसका आउटफ्लो कहाँ है, अटलांटिक ओशन में है। लेंथ है आपका 4371 किलोमीटर्स। नेक्स्ट बात आती है कौन सी मेजर सिटीज़ हैं जो इस रिवर सिटी इस रिवर पे लोकेटेड हैं, इसके बैंक पे लोकेटेड हैं। तो दो दो जो आपकी रिवर सिस्टम, जो आपकी दो सिटीज़ हैं, जो मेजर सिटीज़ हैं, उनका नाम मैं बता दूँ। दो जो मेजर सिटीज़ हैं, पहली है आपकी किनशासा, ये कैपिटल है आपकी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की, ठीक है। दूसरी सिटी है आपकी ब्राज ब्राज़ाविले, ठीक, और ये कैपिटल है आपकी रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की, ठीक। दो मेजर सिटीज़, दो major capitals of the countries यहाँ पे इस रिवर पे लाई करती हैं। तो ये डेमोक्रेटिक आपको दिख रहा होगा, D R Democratic Republic of Congo, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे है, ठीक, और रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो ये दिख रहा होगा कंट्री आपको ये है। तो ये आपकी कैपिटल ये ब्राज़ाविले है और किन्हासा दिख रहा होगा आपको ये है। तो ये दोनों के दोनों इस major river system, major river पे बैंक पे सिचुएटेड है, ठीक है। नेक्स्ट में मूव करते हैं। नेक्स्ट है आपकी हेलोंग, जिसको आमूर रिवर भी कहते हैं। सोर्स क्या है, कन्फ्लुएंस ऑफ सिल्का जो कि रशिया में है और आर्गुन जो कि मंचूरिया है, वो दोनों रिवर्स की जो क्या कहते हैं जो कन्फ्लुएंस है उसके सिचुएटेड है, मतलब उसके कन्फ्लुएंस से बनती है ये रिवर। और आउटफ्लो कहाँ है, ये ततर ट्रेट है। ततर ट्रेट देख लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जो उसका आउटफ्लो हो रहा है वो ततर ट्रेट पे है। तो ये दिख रहा होगा आपको स्ट्रेट ऑफ ततारी इसको कहते हैं, और इसके जस्ट बगल में शखाल शखालिन आइलैंड है, बहुत ही कंटेजियस आइलैंड है ये भी। और ये आपको दिख रहा होगा सी ऑफ ओखोत्स्क कहते हैं इसको, ठीक। और नीचे आपको सी ऑफ जापान दिख रहा होगा। तो थोड़ा सा मैप आपको मतलब याद होना स्टार्ट हो जाना चाहिए धीरे धीरे। तो इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि कौन कौन सी जो लेक्स हैं। अब थोड़ा सा एक चीज़ देख लेते हैं कि कौन कौन से और आपको हमको फैक्ट्स दिख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये आमूर रिवर कहते हैं इसको मेनली, ठीक है। और जो थोड़े से लेक्स या फिर अलग अलग रिवर की बात कर रहे हैं तो जेया रिवर दिख रही है यहाँ पे, आर्गुन दिख रही है, सिल्का है, तो यही दोनों मिलके ये आमूर रिवर बना रही हैं, ठीक है। और अलग अलग कुछ लेक दिख रहे होंगे, तो खानका लेक दिख रहा है यहाँ पे, लेक हुलून दिख रहा है, और एक लेक यहाँ दिख रहा है लेकिन नाम नहीं लिखा हुआ है तो हम छोड़ देते हैं, लेकिन लेक बैकॉल दिख रहा है, तो ये हमें दिख रहा, ठीक है। ये रशिया की बात हो गई।
नेक्स्ट है हमारी आपकी लीना रिवर नाम है इसका, लीना रिवर। और सोर्स क्या है, लेक बैकॉल से निकलती है। तो बैकॉल माउंटेन्स के अगल बगल जो रेंजेस हैं बैकॉल के अगल बगल लेक के, वहाँ से निकलती है, जो कि रशिया में है। आउटफ्लो इसका आर्टिक ओशन में है और लेंथ है इसका 4268 किलोमीटर। तो ये आपको दिख रहा होगा कि ये देखिए लेक बैकॉल के आसपास से ये रिवर निकल रही है और इसका पाथ ये है। और ये सिटी है युकुत्स नाम से एक यहाँ पे, और इसका लीना डेल्टा जो बना रही है, अच्छा खासा डेल्टा बना रही है और आर्टिक ओशन में जाके मिल जा रही है, ठीक है, ये ध्यान रहेगा। नेक्स्ट में मूव करते हैं। नेक्स्ट है आपकी मैकेंजी रिवर, है ना, कनाडा की बहुत ही मेजर रिवर सिस्टम है इसकी। और सोर्स देख लेते हैं, हेड ऑफ फिनले रिवर जो कि ब्रिटिश कोलंबिया में पड़ता है। ब्रिटिश कोलंबिया की स्टेट है कनाडा का, वहाँ पे फिनले रिवर के हेड से निकलती है। आउटफ्लो कहाँ हो रहा है, ब्यूफोर्ट सी, जो कि आर्टिक ओशन में है। तो ये भी बहुत ध्यान देने वाली बात है कि ये ब्यूफोर्ट सी है और जो कि आर्टिक ओशन में पड़ता है। तो ब्यूफोर्ट सी आपको मालूम चल गया नॉर्थ ऑफ नॉर्थ ऑफ कनाडा है, याद रखिएगा। तो मैकेंजी रिवर ये आपकी ग्रेट स्लेव लेक है, यहाँ इसका माउथ है और यहाँ से ये निकलती है और जाके आपकी ब्यूफोर्ट ब्यूफोर्ट सी में जाके जुड़ जाती है। आपका लेंथ इसका है 4241 किलोमीटर्स। थोड़ा सा अगर आप इसको पॉज करके देखना चाहें तो आपको कुछ कुछ लेक्स दिखाई देंगे। तो ग्रेट बियर लेक आपको कनाडा में दिखेगा, आपको लेक आपका अथाबास्का आपका जो भी है वो आपका यहाँ पे कनाडा में दिखेगा, ठीक। तो इस चीज़ को मालूम चल गया कि यहाँ पे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये आपका ले रिवर मैकेंजी के बारे में डिटेल थी। नेक्स्ट में मूव करते हैं। नेक्स्ट रिवर है नाइजर रिवर। सोर्स है इसका गिनिया, ठीक, अभी देखेंगे मैप में। आउटफ्लो कहाँ हो रहा है, गल्फ ऑफ गिनिया में हो रहा है, ठीक है। लेंथ कितनी है, 4184 किलोमीटर्स, राइट। अब ये दे, देखने वाली दे, मतलब बात क्या है कि गिनिया यहाँ से इसका सोर्स हो रहा है, ये यहाँ से चलती है और अच्छा खासा पार्ट रेस करती है, अलग अलग कंट्रीज़ में जाती है। एक चीज़ मैं एक और शेयर करूँगा आपको, ये वो चार्ट में शेयर करूँगा कि कौन सी सबसे 32 रिवर सिस्टम्स की मैंने लेंथ शेयर की हुई है, कंट्रीज शेयर करूँगा, तो इस वीडियो के साथ ही आपको मिलेगी। और ध्यान देने वाली बात यह है कि इसका ड्रेनेज जो है ना वो गल्फ ऑफ गिनिया में हो रहा है। तो गल्फ ऑफ गिनिया आपकी यहाँ पे है और आप कंट्रीज़ रोक के देखिएगा कि देखिए नाइजीरिया में भी जा रही है ये, नाइजर में भी है आपकी, बुर्किना फासो को थोड़ा सा साइड से निकल रही है, लेकिन ये आपकी देखिए ये वाली कंट्री आपकी जो माली है वहाँ से गुजर रही है, गिनिया से गुजर रही है, सियरा लियोन से हल्का सा बॉर्डर से बना, सियरा लियोन और गिनिया के बॉर्डर जो है वहाँ से निकलना निकल रही है ये, ठीक है। तो ये ध्यान देने वाली बात है। आप कौन कौन सी मेजर सिटीज़ की अगर बात करें तो बमाको, बमाको जो सिटी है और कैपिटल है किस आ, किस मेजर कैपिटल कंट्री की, ये माली की कैपिटल है, ये इसके बैंक पे सिचुएटेड है, बमाको नाम है इसका, ठीक है, ये याद रखिएगा। और एक और सॉरी माफ़ कीजिएगा, एक और भूल रहा था, नैम नियामे, नियामे नाम है और ये नाइजर जो कंट्री है उसकी कैपिटल है, ठीक, कैपिटल है। ये दो मेजर कंट्रीज़ की कैपिटल इसके बैंक पे लाई करती हैं, तो ये याद रहना चाहिए। नेक्स्ट रिवर है हमारी मेकोंग, ठीक है, मेकोंग के बारे में देखते हैं। तो मेकोंग का सोर्स जो है वो तिब्बतन हाईलैंड्स है और ये आउटफ्लो कहाँ है इसका, साउथ चाइना सी है। तो एक बार मैप देखते हैं, लेंथ तो पहले देख लेते हैं कि 4023 किलोमीटर्स की इसकी लेंथ है। ये स्टार्टिंग जब आती है यहाँ बन रही है और जब ये फ्लो कर रही है चाइना में तो इसका लकांग नाम है। जब आगे बढ़ती है तो इसको मेकोंग कहते हैं। आपको दो और मेजर रिवर सिस्टम का बेसिन दिख रहा होगा यहाँ पे, इरावदी रिवर सिस्टम का और सालवीन रिवर सिस्टम का बेसिन दिख रहा होगा आपको, राइट। अभी कहाँ कहाँ से कौन कौन से इस कंट्री से गुजरती है उसको भी एक बार देख लेते हैं। तो कंट्रीज़ का नाम आप कह लीजिए चाइना है, म्यांमार है, लाओस है, थाईलैंड है, कंबोडिया है और वियतनाम है, ठीक है। ये छह कंट्रीज से होकर ये गुजरती है। अगर मैं सिटीज़ का नाम बोलूं, ठीक, तो वियन तियान है, ये आपका लाओस का कैपिटल है, लाओस का कैपिटल है, ठीक। नेक्स्ट है आपका नोम फेन, ये आपका कंबोडिया का कैपिटल है। फिर आता है आपका साइगॉन, ये आपका वियतनाम का कैपिटल है। ये तीन मेजर कैपिटल सिटीज़ इसके बैंक पे सिचुएटेड है, ठीक, तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट रिवर सिस्टम देख, नेक्स्ट है आपका मिसिसिपी। इसका सोर्स है लेक इटास्का और जो कि मिनेसोटा में, मिनेसोटा स्टेट में है लेक इटास्का, वहाँ से निकलती है। आउटफ्लो इसका गल्फ ऑफ मैक्सिको है। इसकी लेंथ की अगर बात करें तो ये है three thousand eight seven hundred seventy nine kilometres. ये आप देख चुके हैं। तो हम मिसौरी और मिसौरी और मिसिसिपी को कंबाइन करके देख रहे थे, तब वो रिवर सिस्टम की जो लेंथ थी वो ज़्यादा थी। लेकिन अगर इंडिविजुअल की बात करें तो आपको दिख रहा होगा मिनेसोटा की बात करें तो ये लेक इटास्का में ये यहाँ से निकलती है और ये उसके बाद फ्लो करते हुए यहाँ पे न्यू ऑरलियंस के पास गल्फ ऑफ मैक्सिको में आके आउटफ्लो करती है अपना। नेक्स्ट मूव करते हैं। सेम बात आती है मिसौरी के बारे में, तो कन्फ्लुएंस ऑफ जेफरसन, गैलेटिन और मेडिसन रिवर तीनों मिलती हैं तब जाके ये मोंटाना स्टेट में जाके मिलती हैं, तब जाके तीनों मिलती हैं तो मिसौरी बनाती हैं। और ये आउटफ्लो कहाँ होता है, मिसिसिपी रिवर में आउटफ्लो करती है अपना ये। इसकी लेंथ है 3726 किलोमीटर और आप देख सकते हो कि यहाँ से ये निकलती है और आउटफ्लो है इसका, और अलग अलग रिवर्स मिलती हैं जब जाके तो ये मिसौरी रिवर बनाती है, ये जाके अपना मिसिसिपी मिसिसिपी रिवर में जाके आउटफ्लो करती है अपना, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट रिवर है वोल्गा। तो ये वल्डाई प्लेटिव से निकलती है जो कि रशिया में है। आउटफ्लो कहाँ है इसका, कैस्पियन सी में है। कैस्पियन सी इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि यहाँ पे हम कई बार देख चुके हैं, क्वेश्चन बहुत बना है कैस्पियन सी पे।
अप्रॉक्स लेंथ क्या है? Three thousand seven six hundred eighty seven kilometres. ठीक, थोड़ा सा ब्रीफली देख लेते हैं इसको कि क्या सीन है इसका। तो ये आपको दिख रहा होगा कि यहाँ से इसका वल्डाई प्लेट्यू जो है यहाँ से ये इसका आ, मतलब सोर्स है और ये ट्रेवल करते हुए Volga river one of the lengthiest river है ये रशिया की, और ये कैस्पियन सी में आके जुड़ती है। तो अगर आपने एक सिटी का नाम सुना होगा वोल्गाग्राड, ठीक है, वोल्गोग्राड सिटी का नाम सुना होगा, वो इस ये इसी सिटी के रिवर के मतलब रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है। तो ये जानना ज़रूरी है। अदरवाइज़ जो समारा और सारातोव नाम की एक दो सिटीज़ और हैं वो भी हैं, लेकिन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो नाम आप स्टे भी कर जाएगा आपके साथ। और भी क्वेश्चन इस, इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा बनेंगे नहीं क्योंकि रशियन सिटीज़ के नाम बड़े कह लीजिए बड़े टिपिकल होते हैं। ठीक, तो ये एक और मैप है, इसको रोक के देखिएगा आप। ये वोल्गा रिवर आपको दिख रही होगी और अलग अलग इस पर मॉस्को कैनाल की बात हो रही है यहाँ पे। तो ये पुराना मैप है, आप इसको पॉज करके देख सकते हो। नेक्स्ट रिवर है सेंट लॉरेंस। तो ये लेक ओंटारियो से हम पांच जो ये लेक्स की बात कर, करेंगे अपने उसमें आपके लिस्टिंग वीडियो आएगी, उसमें आप ज़रूर देखिएगा, उसमें इसकी बात की हुई है और उसके डिटेल्स के बारे में बात की हुई है लेक्स के, lake Superior, lake Erie, lake Huron, lake Ontario और लेक मिशिगन के बारे में बात की है। और हमने ये भी बात की है कि सिंगल लार्जेस्ट लेक जो एक कंट्री में है वो यूएसए में है, वो कौन सा लेक है उसके बारे में जानना आपको ज़रूरी है। लेकिन अभी की बात करें तो लेक ओंटारियो से निकलती है सेंट लॉरेंस रिवर, इसकी लेंथ है थ्री थाउजेंड फिफ्टी एट किलोमीटर्स और ये गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस में जाके ड्रेन करती है। तो ये गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस है जो ये आपको दिख रहा होगा बनते हुए। अब इसमें आती है कौन सी सिटीज़ इसके सिटीज़ इसके बैंक पे सिचुएटेड हैं। तो दो मेजर सिटीज़ जिसका नाम आप स्टे कर पाएगा आपके साथ, उसका नाम है मॉन्ट्रियल और दूसरी है आपकी क्यूबेक सिटी। ठीक, ये दोनों सिटीज़ इसके बैंक पे सिचुएटेड हैं, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट मूव, नेक्स्ट है आपके रियो ग्रांडे रिवर और ये सैन जुआन माउंटेन से निकलती है जो कि कोलोराडो में है, यूएसए में, और फ्लो इसका गल्फ ऑफ मैक्सिको में है। लेंथ है three thousand thirty four kilometres. थोड़ा सा डिटेल्स के बारे में अगर बात करें तो ये यूएसए प्लस मैक्सिको से होकर गुजरती है। अगर मेजर स्टेट्स की बात करें तो मेजर स्टेट्स में आप कह लीजिए कोलोराडो आता है, कोलोराडो आता है, न्यू मैक्सिको आता है जो कि यूएसए में है, फिर टेक्सास आता है। ठीक, अगर हम मैक्सिको की बात करें तो मैक्सिको का सबसे जो एक नोटेबल जगह है उसका नाम है चिहुआहुआ। ये सबसे बड़ी माइनिंग है यहाँ पे सिल्वर की, सिल्वर की माइनिंग है सबसे बड़ी, ठीक, माइनिंग होती है, माइनिंग एरिया है यहाँ पे सिल्वर का, तो वहाँ से गुजर होके गुजरती है। बाकी आप पॉज कीजिएगा, आपको काफ़ी कुछ यहाँ पे दिखेंगे, तो अगर स्टे हो पाए तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ जितना मैंने बता रखा है उतना बहुत है। ये आप ध्यान दीजिए, गल्फ ऑफ मैक्सिको में ड्रेन कर रही है, ये दिख रहा होगा आपको, और इसका नाम है रियो ग्रांडे।
नेक्स्ट रिवर है ब्रह्मपुत्रा। ये आपकी हिमालयाज या कह लीजिए यहाँ पर तिब्बतन प्लेट्यू से निकलती है। यहाँ पे इसका लुंगजांगबो नाम है, इसका सांगपो जिसको कहते हैं, और ये पैरेलल चलती है हिमालय से। और आपको 90 पता आपका एन सी ई आर टी पढ़ी होगी तो 90 डिग्री होकर यहाँ से मुड़ जाती है, फिर लोहित मिलती है, सुबनसिरी मिलती है, आगे जाके तिस्ता मिलती है, और ढेर सारे इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं जो यहाँ पे मिलते रहते हैं आपको, left bank right bank tributaries मिलते रहती हैं। आउटफ्लो इसका गंगा रिवर में है, तो जाके यहाँ पे ये पद्मा जब ये जुड़ती है तो आगे जाके पद्मा बन जाती है, और फिर इसका लेंथ क्या है, two thousand eight hundred seven nine ninety seven kilometres है, राइट। और अगर हम बात करें कि सिटीज़ की, मेजर सिटीज़ की बात करें जो सिचुएटेड हैं, मेजर सिटीज़ की बात करें तो पहली आपका गुवाहाटी आता है, पहला आपका गुवाहाटी है, दूसरा आपका डिब्रूगढ़ है, तीसरा आपका तेजपुर है, चौथा आपका सादिया है। सादिया डिस्ट्रिक्ट आपका बांग्लादेश में आता है, माफ़ कीजिएगा सदिया, माफ़ कीजिएगा सदिया टाउन आसाम में, मुझसे गलती हो गई है ना। तो आ, सादिया है, फिर आपका पस्सी घाट है, पस्सी घाट ये भी एक है इसकी के बैंक पे। तो ये आपका मैप रोक के आप ये पॉज करके देख सकते हो। तो ये आपका ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम का है। नेक्स्ट चलते नेक्स्ट है इंडस रिवर, जो कि हिमालय से निकलती है, अरेबियन सी में जाके मिलती है, 2897 किलोमीटर्स है, आपको दिख रहा होगा इंडस को निकलते हुए। और इसकी पांच जो मेजर ट्रिब्यूटरीज इंडिया में हैं वो है आपके सतलज, ब्यास, रावी, चेनाब और झेलम। और अगर हम ऊपर की बात करें तो श्योक और नुब्रा, श्योक में नुब्रा के मिल जा रही है, श्योक मिलती है, गिलगित मिलती है यहाँ पे आके। और जब अब पाकिस्तान में जाती है तो स्वात भी है, कुनार है, काबुल है, ठीक, और खुर्रम रिवर है, काफ़ी फेमस रिवर है खुर्रम, ठीक। तो ये जाके यहाँ पे इंडस में जाके जुड़ रही हैं। अगर हम इसकी इंडिविजुअल बात करें तो जब हम इंडियन मैपिंग सिस्टम कवर करेंगे, इंडियन मैपिंग कवर करेंगे रिवर्स की, तो उसमें देखेंगे कि सतलज, ब्यास, रवि, चेनाब और झेलम के बारे में डिटेल्स को। नेक्स्ट रिवर सिस्टम है हमारी दनुबे रिवर सिस्टम। ये ब्लैक फॉरेस्ट आपकी जर्मनी से निकलती है और आउटफ्लो कहाँ होता है इसका, ब्लैक सी में होता है। लेंथ है इसकी two two thousand eight hundred forty two और आपको ये दिख रहा होगा यहाँ से ये निकलती है और इसका आउटफ्लो देखिए कितनी कंट्रीज़ को क्रॉस होकर निकल रही है और फाइनली जाके ये ब्लैक सी में आउटफ्लो कर रही है। थोड़ा सा डिटेल देखेंगे अगर कौन कौन सी कंट्रीज़ और कौन कौन सी सिटी से गुजरती है, तो मेजरली वो क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे। तो अगर मैं कंट्रीज़ की बात करूँ, ठीक है, कंट्रीज़ की बात करूँ तो कंट्रीज़ में आप ये देखिए कि कंट्रीज़ तो इतनी ढेर सारी हैं कहने खद्द नहीं कि मतलब जर्मनी है, ठीक, ऑस्ट्रिया है, फिर आता है स्लोवाकिया है, हंगरी है, क्रोएशिया है, सर्बिया है, बुल्गारिया है, फिर आपकी रोमानिया है, यूक्रेन है और मोल्दोवा है। तो कितनी सिटीज़ हुई? दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, तो दस, सॉरी माफ़ कीजिए, दस कंट्रीज से गुजर रही है। अगर आप सिटीज़ की बात करें, ठीक है, सिटीज़ की बात करते हैं तो बुडापेस्ट है first, first of all Budapest ये हंगरी की कैपिटल है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं आपका बेलग्राड है, माफ़ कीजिएगा, बेलग्राड आ गया। तो ये बेलग्राड किस किस आ, किस कह लीजिए किस कंट्री में है? तो बेलग्राड आपकी ऑस्ट्रिया की ऑस्ट्रिया की राजधानी है, सॉरी माफ़ कीजिएगा सर्बिया की राजधानी है। और वियना की बात की जाए, वियना, ठीक, ये भी एक मेजर सिटी है जो इस इस, इस माफ़ कीजिएगा रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है। तो वियना जो है आपकी ये ऑस्ट्रिया में आती है, ठीक, इसको ये ध्यान रहेगा। तो बुडापेस्ट आपकी हंगरी की राजधानी होगी, बेलग्रेड आपकी सर्बिया की राजधानी होगी, वियना आपकी ऑस्ट्रिया की राजधानी होगी। ये तीन कैपिटल सिटीज़ इसके बैंक पे सिचुएटेड है, तो ये ध्यान रखिएगा। कंट्रीज़ ज़रूर देख लीजिएगा मैप में, वो ज़्यादा ज़रूरी है कि कौन कौन सी कंट्री से आपकी दनुबे रिवर लेके गुजर रही है। ऑलमोस्ट पूरा का पूरा यूरोप ही ये ट्रेवल करती है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है यूरोप के लिए। नेक्स्ट रिवर है डार्लिंग। ये आपकी central part of eastern highland जो कि ऑस्ट्रेलिया है, वहाँ से ये उसका सोर्स है, यहाँ से निकलती है। और मरे रिवर जो है आपकी वहाँ जाके ये मिलती है, अपना आउटफ्लो करती है। टोटल अप्रॉक्सीमेटली जो लेंथ है 2739 किलोमीटर्स है। अब आप दो इस इस रिवर को कवर करने का रीज़न ये था कि ऑस्ट्रेलिया की दो मेजर रिवर सिस्टम है, एक मरे रिवर बेसिन है, मरे रिवर की बेसिन है, और ये देख लीजिए डार्लिंग रिवर की जो बेसिन है कितना ज़्यादा एरिया कवर कर रहे हैं। पॉज करके आपको मालूम चलेगा कि ये एरिया जो है यहाँ पे एडिलेड के बगल में ये ड्रेन हो रही है और मरे रिवर में मरे रिवर ड्रेन हो रही है, लेकिन ये रिवर डार्लिंग रिवर जो है मरे रिवर में आउटफ्लो कर रही है अपनी, ठीक है। तो मेजर आपके कैपिटल सिटीज़ या फिर कह लीजिए स्टेट्स जो हैं ऑस्ट्रेलिया के, वो आपको दिख रहे होंगे। एडिलेड दिख रहा होगा, मेलबर्न दिख रहा होगा, कैनबरा दिख रहा होगा, सिडनी दिख रहा होगा और ब्रिस्बेन दिख रहा है, ठीक। तो इस तरह से ये ऑस्ट्रेलिया की one of the major river system है, ठीक। नेक्स्ट रिवर है जाम्बेजी। इसका सोर्स है जाम्बिया में और आउटफ्लो हो रहा है मोजाम्बिक चैनल में। लेंथ है 2736 किलोमीटर्स। देखते हैं क्या सिस्टम है इसका। तो आप देखिए यहाँ पे कॉन्गो में है ना, सॉरी जाम्बिया में ये निकल रही है, लेकिन इसका घूमने का हल्का सा मन किया है तो ये जस्ट बॉर्डर पे, डीआरसी के बॉर्डर पे घूमती है और फिर आती है अंगोला में, अंगोला से फिर आती है जाम्बिया में, और जाम्बिया से टर्न मार के फिर ये जिम्बाब्वे से बॉर्डर बनाते हुए, जिम्बाब्वे से बॉर्डर बनाते हुए ये आपकी लेक आती है, लेक करीबा है, वहाँ से होके गुजरती है। विक्टोरिया फॉल यहीं पे मिलता है, तो जाम्बेजी रिवर पे ही आपकी विक्टोरिया फॉल है। फिर लेक कोबोरा बासा है यहीं पे, और फिर जाम्बेजी जाके मोजाम्बिक चैनल पे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि अपने आप को ड्रेन करती है। मोजाम्बिक के बगल में मोजाम्बिक चैनल है जो कि इंडियन ओशन में है, वो आपको यहाँ पे ड्रेन करती है अपने आप को। तो ये है इसका थोड़ा सा आप कह लीजिए फिजिकल या जोग्राफिकल फीचर्स की बात करें। अगर हम दूसरी फीचर्स की बात तो अगर हम सिटीज़ की बात करें तो सिटीज़ उतनी नोटेबल तो आ, क्या ही रिटेन कर पाओगे आप, क्योंकि उतनी ज़्यादा रिटेन करने लायक उतनी फेमस सिटीज़ है नहीं यहाँ पे। लेकिन मेजर जो जो एक चीज़ याद रखने वाली है वो आपकी विक्टोरिया फॉल्स है, वो यहाँ पे सिचुएटेड है, इसी रिवर पे सिचुएटेड है। और आ, कह लीजिए कि सिक्स कंट्रीज़ इंक्लूडेड है इसमें। अंगोला है, अंगोला है, जाम्बिया है, नामीबिया है, बोत्सवाना है, आपकी जिम्बाब्वे है और आपकी मोजाम्बिक है। ये छः कंट्री से होके ये रिवर सिस्टम गुजरती है। तो ये थोड़ा सा जानने वाला इंपॉर्टेंट चीज़ है, सिक्स कंट्रीज से होके गुजर रही है। नेक्स्ट देख, नेक्स्ट है पैराग्वे रिवर और ये मातो ग्रासो से निकलती है, ब्राज़ील से निकलती है। मातो ग्रासो किस लिए फेमस है आपको पता? तो मातो ग्रासो जो है ना, ये ब्राज़ीलियन हाईलैंड्स का हिस्सा है, ये प्लेट्यू है। और जब हम प्लेटू कवर करेंगे World mapping में तो हम देखेंगे कि वो इंपॉर्टेंट है ये, ठीक। तो आउटफ्लो कहाँ हो रहा है इसका? पराना रिवर में हो रहा है। पराना रिवर हम कवर कर चुके हैं। लेंथ क्या है? 2545 किलोमीटर्स। पैराग्वे रिवर्स के नाम, पैराग्वे रिवर के नाम पे ही पैराग्वे कंट्री का नाम पड़ा हुआ है। और ये ध्यान देने वाली बात है कि देखिए परा, पैराग्वे रिवर आ रही है और पराना में आउटफ्लो कर रही है और पराना फाइनली जाके रियो दी द ला प्लाता में जाके आउटफ्लो कर रही है अपना ये एरिया जो है यहाँ पे यहाँ पे आउटफ्लो कर रही है। तो हम इसके बारे में पढ़ चुके हैं। जो थोड़ा सा अगर आप कंट्री की मैपिंग देख लेंगे साउथ अमेरिका की तो चीज़ें बड़ी आसान हो जाती हैं, क्योंकि <clears throat> एट टाइम्स जो है ना ये लैंड लॉक कंट्रीज़ हैं, ठीक है। यूरुग्वे हो गया, पैराग्वे हो गया, ये सब लैंड लॉक कंट्रीज़ हैं, बोलिविया हो गया। तो इसके बारे में थोड़ा सा लोकेशन पता होना चाहिए। यहीं से आपका कैप्रिकॉन भी गुजरता है आसपास से, तो उसके बारे में अच्छा खासा आपको जब मैप थोड़ा सा देखोगे अच्छे से डिटेल वे में तो वो भी नॉलेज हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका आमू दरिया। तो ये कहाँ से निकलता है? निकोलस रेंज, जो कि पामीर माउंटेन्स में तुर्कमेनिस्तान में सिचुएटेड है। अब ध्यान देने वाली बात है कि पामीर माउंटेन्स तुर्कमेनिस्तान में है, वहाँ पे निकोलस रेंज है, वहाँ से आमू दरिया निकलती है। दरिया मतलब अब पता नहीं इसको फारसी वर्ड है या फिर कौन सा वर्ड है। अब दरिया कई बार आप नाम सुनोगे, नदी को दरिया कहते हैं। तो ये आपका आमू दरिया है और इसका एरल सी में इसका आउटफ्लो आउटफ्लो हो रहा है। यहाँ पे जाके अपने आप को ड्रेन करती है। रिवर का लेंथ क्या है? 2414 किलोमीटर्स। अभी हम देखते हैं तो दो रिवर दिख रहे होंगे, सायर दरिया और ये आमू दरिया, ठीक। ये आपका एरल सी में जाके इसका आउटफ्लो हो रहा है और इसका यहाँ पे कहीं, यहाँ पे कहीं इसका आ, कह लीजिए कि आ, आपका पामीर माउंटेन्स में इसका सोर्स है, ठीक। ये चीज़ दिख रही होगी आपको, मेजर सिटी, मेजर कंट्रीज़ दिख रही होंगी, तजिकिस्तान दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, तुर्कमेनिस्तान दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, फिर आपको उज़्बेकिस्तान दिख रहा है, कजाकिस्तान दिख रहा है, आपको किर्गिस्तान दिख रहा है और यहाँ पे आपको एरल सी दिख रही है। तो मैपिंग थोड़ा सा ध्यान रहे आपका, आप थोड़ा सा चक्षु खुले रहें, ज्ञान चक्षु खुले रहें तो काफ़ी कुछ चीज़ें ईजी हो जाती हैं। तो फिर से मैं बताऊंगा, पामीर माउंटेन से निकलती है जो कि तुर्कमेनिस्तान में है और फिर एरल सी में ड्रेन करती है अपने आप को, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है साल्विन रिवर, जो कि हम देख चुके हैं जब हम आ, कह लीजिए कि मेकोंग रिवर कवर कर रहे थे, उसमें साल्विन और इरावडी रिवर्स की दो मैंने बताया था कि दो मेजर रिवर्स और दिख रही हैं। तो ये तिब्बत से निकलती है, साउथ ऑफ कुनलुन माउंटेन से निकलती है, ठीक है, और गल्फ ऑफ मर्ताबान में जाके अपने आप को ड्रेन करती है। लेंथ है इसका 2414 किलोमीटर्स। ये है आपकी सारवीन रिवर और ये आप इसका पाथ देखिए, काफ़ी लंबी रिवर है, ठीक है। और ये गल्फ ऑफ मार्तबान, ये याद रखिएगा, अगर ये क्वेश्चन आया ना, गल्फ ऑफ मर्तबान की बात हो रही है, ये यहाँ पे है अंडमान सी के अपर है, नॉर्थ नॉर्थ में है, ठीक। और ये इसकी कंट्रीज़ कौन कौन सी होगी गुजर रही हैं? तो मेजरली तीन कंट्री से होकर गुजरती है। एक तो चाइना है, दूसरा है थाईलैंड और तीसरा है म्यांमार। ठीक, ये तीन कंट्रीज से होकर गुजरती है, जिसको बर्मा भी कहते हैं पहले। ठीक, तो ये तीन तीन कंट्रीज़ हैं जिनसे होकर सालवीन रिवर गुजरती है। ध्यान देने वाली बात क्या है, गल्फ ऑफ मर्तबान ये यहाँ पे आउटफ्लो करती है और ये आपका यहाँ पे है। ठीक, ध्यान रहेगा। नेक्स्ट मूव कर, नेक्स्ट रिवर है डेनिपर। ये आपकी वल्दाई हिल्स जो कि रशिया में है वहाँ से निकलती है, ब्लैक सी में ड्रेन करती है अपने आप का। आउटफ्लो इसका है 2286 किलोमीटर इसका लेंथ है। ये डेनिपर रिवर आपको दिख रही होगी और ये ड्रेन कहाँ कर रही है, डेनिपर डैम भी इसी पे है, है ना। डेनिपर डैम के बारे में कई बार सुना होगा आपने। तो यहाँ कहीं इसका इसका ओरिजिन है और ये आउटफ्लो इसका जाके यहाँ पे ब्लैक सी में हो रहा है। ठीक है, ये याद रहेगा। ये आपको सी ऑफ एजोव दिख रहा है, यहाँ पे डॉन रिवर मिल रही है आपको, डॉन रिवर दिख रही है यहाँ पे। ठीक है, डॉन के बारे में अगर बात करें, डॉन रिवर जो है ना वो fifth largest fifth largest river है रशिया की और ये आउटफ्लो इसका यहाँ होता है सी ऑफ एजोव में। ठीक है, ये याद रहेगा। नेक्स्ट मूव करते हैं। नेक्स्ट है इरावदी रिवर, हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। सालवीन जब बात करें तो इरावदी का भी मेंशन किया था और मेकांग जब बात किया तो सालवीन और इरावदी दोनों का मेंशन किया था। तो ये कन्फ्लुएंस ऑफ माई और माली रिवर्स जो कि नॉर्थ ईस्ट बर्मा में दोनों रिवर्स मिलती हैं, वहाँ से स्टार्ट होती है इरावदी की कहानी और ये बे ऑफ बंगाल में अपना आउटफ्लो करती है। 2092 किलोमीटर्स इसका आ, कह लीजिए इसका लेंथ है और आपको ये दिख रहा होगा कि यहाँ पे मंडाले है, ठीक, और म्यांमार से होते हुए मेजरली म्यांमार में सिचुएटेड, और ये चिडविन रिवर दिख रही होगी, इरावदी रिवर दिख रही है आपको, ठीक। और यहाँ पे आपको दो तीन दो रिवर्स के नाम और भी दिख रहे होंगे जो जाके जुड़ती हैं जाके जुड़ती हैं म्यांमार, सॉरी माफ़ कीजिएगा, इरावदी रिवर में। नेक्स्ट है ऑरेंज रिवर, इसका सोर्स है लेसोथो, ये लेसोथो एक कंट्री है और आउटफ्लो इसका अटलांटिक ओशन में है। लेंथ है आपकी 2092 किलोमीटर्स। लेसोथो दिख रहा है यहाँ पे आपको, ठीक है, लेसोथो यहाँ से रिवर ऑरेंज रिवर निकलती है और ये अटलांटिक ओशन में जाके जुड़ जाती है। दो कंट्रीज दिख रही होंगी आपको, स्वाजीलैंड और लेसोथो। इसके बारे में फैक्ट आपको पता करना आपका काम है। साउथ अफ्रीका के कह लीजिए टोटली ये अंदर सिचुएटेड है, लेकिन अगर टोटली की बात की जाए तो ये आपका लेसोथो तो पूरा का पूरा अंदर, स्वाजीलैंड, मोजाम्बिक और मोजाम्बिक और स्विट्जर सॉरी माफ़ कीजिएगा साउथ अफ्रीका के बीच में सिचुएटेड है और ये लैंड लैंड लॉक कंट्री है दोनों के दोनों। और फिर ऊपर आपकी है बोत्सवाना आती है और इस साइड आती है आपकी नामीबिया। तो इंडियन ओशन इस साइड है, अटलांटिक ओशन इस साइड है, ये याद रहना चाहिए। नेक्स्ट है आपका जीजियांग, जिसको सी क्यांग भी कहते हैं। ये ईस्टर्न यूनान प्रोविंस से निकलती है जो कि चाइना में है। आउटफ्लो इसका चाइना सी है, लेंथ है एक हज़ार नौ सौ उन्यासी किलोमीटर्स। अब इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं तो ये आपका इसका चैनल देख रहे हैं, इसका रिवर सिस्टम है और यहाँ पे जाके इसका कह लीजिए चाइना सी में इसका आउटफ्लो है। और नानिंग जो हो गया आपका, वूजाऊ हो गया, गुलिन हो गया, शारांग हो गया और ग्वांगजाऊ मेजर सिटी जो है ये ग्वांगजाऊ है, इसके सिचुएटेड है यहाँ पे, ठीक। तो ये आपका इसका रिवर सिस्टम है, इसको देख लीजिए पॉज करके। ये चाइना की one of the major river है, इसका लेंथ है 1989 किलोमीटर्स। ठीक, अब थोड़ा सा राइन के बारे में देखते हैं। राइन रिवर है आपकी, तो Rhine river flows from the Swiss Alps, है ना, to the Netherlands went to south North Sea. अब ये स्विस आल्प्स से निकलती है और नीदरलैंड होते हुए नॉर्थ सी में जाकर जुड़ती है। सात सौ चौंसठ किलोमीटर माइल माइल की है, सॉरी माइल है, किलोमीटर नहीं है। इसकी लेंथ जो है वो सात सौ चौंसठ चौंसठ माइल्स है, ठीक है। और ये सेकंड लॉन्गेस्ट है in central and western Europe, ठीक है। Second longest river central and western Europe में है, ठीक है। छः कंट्री से होकर गुजरती है, स्विट्ज़रलैंड, ठीक है, Liechtenstein, principality of Liechtenstein, Austria, Germany, France और नीदरलैंड, ठीक, छः कंट्रीज हो रही हैं। और राइन जो जर्मनी है, ठीक है, वो वहाँ पे जब एंटर करती है तो ये बॉर्डर बनाती है जर्मनी और फ्रांस का, ठीक है, ये याद रहेगा। तो राइन बहुत ही मेजर रिवर है जर्मनी की। तो राइन के बारे में देखते हैं। तो राइन कहाँ से निकल रही है? स्विस आल्प्स से निकल रही है, यहाँ से निकल रही है, ठीक है, स्विट्ज़रलैंड के पास से निकल रही है। और ये बेसल दिख रहा है, बेसल सिटी, कई बार सुना बेसल नाम सुना है ना अपने बैंकिंग से रिलेटेड, वो यही है, समझ लीजिएगा। तो यहाँ से निकलती है और फ्रांस, और जब यहाँ से निकलती है तो फ्रांस और जर्मनी का बॉर्डर बना रही है यहाँ पे, और जर्मनी से गुजर गुजरते हुए यहाँ पे फिर ये नीदरलैंड है आपका, और जाके फिर आपका नॉर्थ सी में अपना ड्रेन करती है, ठीक, नॉर्थ सी में ड्रेन हो रहा है इसका। तो ये है आपकी राइन रिवर। इस तरह से हमारी सभी ऑलमोस्ट जितनी भी मेजर रिवर्स सिस्टम्स थी उनको मैंने कवर कर लिया है। और एक बार इसको थोड़ा सा मैप के थ्रू देख लेते हैं कि major water sheds and river of southern and eastern Asia को देख लेते हैं। तो ये इंडस का वाटर शेड है, ये दिख रहा होगा आपको। ये गंगा गंगा और ब्रह्मपुत्र का कंबाइंड वाटर शेड है। ये आपको गोदावरी का दिख रहा है, ये आपको इरावती का दिख रहा है, फिर ये आपका ये दिख रहा है आपको सालवी नारी है, सालवी नारी है, ठीक। फिर मेकोंग का दिख रहा है, मैंने मेकोंग का बताया आपको। ये रेड रिवर दिख रही है आपको, ये पर्ल रिवर दिख रही है, पर्ल रिवर भी चाइना में है। फिर ये यांजी का दिख रहा होगा आपको, और ये येलो रिवर का दिख रहा होगा, ठीक है। तो इसको पॉज करके एक बार को आप जब इमेजिन कर लेंगे कि कौन सी रिवर कहाँ पे है, नॉर्थ साउथ या फिर कुछ लोकेशन की बात की जाए या कहाँ ड्रेन हो रही है वो रिवर, तो भी आप आपको सॉल्व करना थोड़ा सा रिलेटिवली आसान हो जाता है क्वेश्चन को, ठीक। इसी के साथ ये लेक्चर ख़त्म होता है। नेक्स्ट मैपिंग के लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं। Thank you for watching.